आज मैं आपके सामने हूँ Science express series को लेकर के, जिसमें हम कुछ डिस्कस करेंगे Important Questions जो प्रीवियर Previous ईयर के क्वेश्चंस होंगे, और इससे आपको आइडिया लग जाएगा किस तरह से आपको आंसर करना है, क्योंकि आपके एग्जाम्स बहुत नज़दीक हैं। तो इसका एक ही वीडियो होगा जिसमें मैंने हर टाइप के क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है, जिससे आपको आइडिया मिलेगा कि आपको कितना बड़ा आंसर किस टाइप के क्वेश्चंस का देना है और किस तरह से देना है। तो शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी का स्वागत है Star Bird Edu-Point पे। Welcome back. चलिए लेट्स स्टार्ट वीडियो। सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं सिलेबस को। सिलेबस में देखिए केमिस्ट्री के, केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर फोर और फाइव है, जिसके, जिससे टेन मार्क्स के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे। और बायोलॉजी में एट, नाइन और फिफ्टीन ये चैप्टर्स के नंबर हैं, जिनसे आपका पूछा जाएगा एटीन मार्क्स का क्वेश्चन। फिजिक्स में चैप्टर ट्वेल्व एंड थर्टीन, जिसमें आपके पूछे जाएँगे ट्वेल्व मार्क्स का क्वेश्चन, ठीक है। और पूरा आपका ये वाला टर्म थ्योरी बेस्ड है और पूरे के मार्क्स कितने हो जाएँगे फोर्टी। तो आपने यहाँ पे एक चीज नोटिस की होगी कि सबसे ज्यादा मार्क्स में आपका पूछा जाएगा बायोलॉजी से एटीन मार्क्स। तो आपको इसमें आंसर बहुत अच्छे से देने हैं और अच्छे से इसमें मार्क्स मिल भी जाते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, बस थोड़ा सा ध्यान रखना है कि किस तरह से आंसर्स देने हैं। तो ये है आपके Previous Year Questions. चलिए डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे very short answer type questions को। इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि जो वेरी शॉर्ट है तो इसमें कितने वन मार्क्स का है, तो आपको किस टाइप से आंसर देना है, ठीक है। क्वेश्चन है आपका, name two human traits which show variations. इसमें वेरिएशन किस तरह से आएगा, तो वेरिएशन मतलब किस तरह से चेंजेस आते हैं वो चीज यहाँ पर। तो देखिए आपके यहाँ पे जो ये पिक्चर देख पा रहे हैं, ये इमेज में आप देख पा रहे हैं क्या बना हुआ है यहाँ पर, आ, ये वाला एरिया जो आयरिस होता है, ठीक है, इसमें आप कलर में चेंजेस देख रहे हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ब्राउन दिख रहा है जैसे, और यहाँ पर ग्रे, थोड़ा सा इसमें व्हाइटनेस ज्यादा है, इसमें और भी ज्यादा। तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि इसमें कितना वेरिएशन है, ठीक है। तो ये चीजें आपको देखनी है यहाँ पे किस तरह से, जैसे ये वाला देखिए यहाँ पे हाइट में वेरिएशन है, तो ये जो ट्रेट्स होते हैं इनमें वेरिएशन किस तरह से शो होता है वो यहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा। तो आंसर में इसमें क्या है, colour of eyes and height. जो कलर होता है वो आयरिस पे डिपेंड करता है, आयरिस के कलर से, इसलिए आयरिस में भी इसका नाम आ सकता है, ठीक है। और हाइट में भी इस तरह से आप चेंजेस देख सकते हैं कि कुछ की हाइट बहुत ज्यादा होती है, कुछ की नॉर्मल होती है और कुछ डॉफ भी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Write the formula of first two members of homologous series with functional group ketone group. <clears throat> Ketone group में आपको देखना है, कीटोन ग्रुप से जो आपके बनते हैं मेंबर्स, तो उसमें फर्स्ट टू मेंबर्स का के बारे में हमें यहाँ पे जानना है, ठीक है। तो आप यहाँ पे फॉर्मूला देख सकते हैं। यहाँ पे फर्स्ट में जो आपका बना हुआ है यहाँ पर थ्री कार्बन्स यूज किए गए हैं, ठीक है। तो ये क्या बनेगा, प्रोपेनोन, क्योंकि कीटेन, कीटोन ग्रुप के लिए जो नेम आता है वो नोन लगता है, ओ एन ई वन। तो कीटोन है आपका, तो ये बन जाएगा प्रोपेनोन, क्योंकि प्रोपेन थ्री कार्बन्स के साथ जो सीरीज बनती है वो होती है प्रोपेन, और साथ में आपको ओन जोड़ना है तो प्रो-, प्रोपेनोन, ठीक है। इस तरह से इसमें देखिए, इसमें है वन टू और थ्री फोर है कार्बन, ठीक है। फोर कार्बन्स में आपके क्या बनता है, फोर कार्बन्स में आपका बनता है ब्यूटेन, ठीक है। तो यहाँ पर ओन है तो ब्यूटेनोन। अच्छा, एक चीज आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं कि मैंने इसका फॉर्मूला, अ, बिल्कुल ओपन करके लिखा है, तो आप इसको ओपन करके भी लिख सकते हैं, अदरवाइज इनको कॉम्पैक्ट फॉर्म में भी जिस तरह से मैंने नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में शो किया है उस तरह से भी लिख सकते हैं। बट बेटर है कि आप इनको इस तरह से ओपन करके लिखें एक एक चीज के साथ इस तरह से कि एच कितने जुड़े हुए हैं और इनकी बॉन्डिंग दिखाते हुए, तो ये ज्यादा अच्छा सा, अ, शो होता है, इसमें ज्यादा क्लियर भी होता है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, एग्जामिनर खुश हो जाता है और उसको आपकी चीज जो भी आप दिखाना चाह रहे हो वो ज्यादा क्लियर होती है, तो वो आपको मार्क्स देने में बिल्कुल भी देर नहीं करते और पूरे मार्क्स मिलते हैं इसमें, ठीक है। Let's move on next question. Next question में पूछ रहा है write molecular formula of the first two members of the homologous series having functional group C double O H, ठीक है। तो ये हमारा कार्बोक्सिलिक, कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, इससे जो सीरीज बनती है उसमें होमोलोगस सीरीज को हमने देखना है कि इसके मेंबर्स किस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर में देखिए दिया हुआ है H C O O H, यहाँ पे क्या है, बॉन्डिंग नहीं दिखाई गई है, सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, ये चीज नहीं इसमें शो की गई है, तो आप इस तरह से भी लिख सकते हैं कॉम्पैक्ट फॉर्म में, ठीक है। तो ये आपका C H C O O H, ये हमारा क्या बनाता है, मेथेनोइक एसिड। ये हमारा क्या है, मेथेनोइक एसिड, क्योंकि यहाँ पर केवल एक ही सी है। अच्छा ठीक है, एक्चुअली यहाँ पे जो, अ, नेमिंग है, नॉमेनक्लेचर है, वो आपको यहाँ पे आपके सिलेबस में से हटा दिया गया है, बट इसके लिए मैंने वीडियो पहले ही बना रखी है, आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं कि ब्यूटेनोन क्यों कहा गया, या इसको जैसे बोल रहे हैं, अ, C S three C O O H को एथेनोइक एसिड क्यों बोल रहे हैं, ये ओइक एसिड कैसे आया, <clears throat> ये सारी चीजें <clears throat> सॉरी, तो ये सारी चीजें आप वहाँ उस वीडियो से देख सकते हैं कि ईथेन मीथेन क्या है, क्यूटे, अ, अ, ब्यूटेन हो गया आपका, या कीटोन ग्रुप है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, ये सब क्या चीजें हैं। तो इनके बारे में मैंने वीडियो पहले ही बनाया है, मैं इसमें यहाँ से लिंक, अ, आपको प्रोवाइड कराऊँगी साथ में, तो वहाँ से आप इसका आइडिया ले सकते हैं कि किस तरह से इनकी नेमिंग की गई है। ओके, तो यहाँ पर एथेनोइक एसिड आपका सेकेंड वाला है, तो ये चीज आपको समझ में आएगी होमोलोगस सीरीज में, ये दो हमारे मेंबर्स इस तरह से शो किए जाएँगे। ओके, Let's see next question. Yes, this question is uh, from biology. As you can see the uh, DNA picture. ये जो पिक्चर है यहाँ पर ये किसकी है? डीएनए की। ठीक है, चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। What is DNA? Question में पूछा गया है कि डीएनए क्या है। The full form of DNA is deoxyribonucleic acid. ठीक है, डीएनए को अगर हम फुल फॉर्म में लिखें तो ये क्या होगा? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड होगा। And DNA lies in the cell nucleus, which is the information source for making protein and different protein lead to different design. ठीक है, अब इसमें क्या होती है कि सोर्स है जो इसका, इसमें प्रोटीन इंफॉर्मेशन जो होती है प्रोटीन के रूप में सेव होती है और ये अलग-अलग प्रोटीन्स जिस तरह से जुड़ते हैं तो ये डिफरेंट डिजाइन भी फॉर्म करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, write the name, symbol and electronic configuration of an element X whose atomic number is 11. Okay, तो कह रहा है कि जिसका एटॉमिक नंबर 11 है इसका कॉन्फ़िगरेशन बताइए, नेम, सिंबल बताइए। ठीक है, तो let's see the element whose atomic number is 11 is sodium, its symbol is Na. देखिए आपको फर्स्ट 20 एलिमेंट्स को लर्न करना ही करना है और ये उसी में आता है, क्यों? क्योंकि ये 11 नंबर पे है। ठीक है, तो जब आप उसको लर्न कर लेंगे तो आप 11 देखते ही डायरेक्ट जान जाएंगे कि एक्स हमारा क्या है, Na है। ठीक है, और एन जैसे ही आपका 11 देखा आपने तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी इजीली निकाल लेंगे। क्या होगा, 281। अब जो हमारा 1 है ये लास्ट है, तो ये हमारा क्या बताता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन को। तो वैलेंसी कितनी हो जाएगी, वैलेंसी होगी 1। ठीक है, तो I hope ये चीज आपको क्लियर होगी। इससे रिलेटेड भी वीडियो मैंने पीरियोडिक टेबल का भी जस्ट बिफोर इसके दिया है, तो वहां से आप इसको देख करके समझ सकते हैं कि कॉन्फ़िगरेशन क्या है, इसका नंबरिंग जो है ये किस तरह से दी गई, 11 नंबर पे है। ठीक है, वैलेंसी कैसे आ रही है इसकी, ये चीजें सब उसमें क्लियर हो जाएंगी। Okay, okay, let's see next question. What is ohm, define it. तो ओम क्या है, ये क्वेश्चन हमारा आता है फिजिक्स से। ठीक है, ohm is the unit of resistance. Uh, 1 ohm is uh, the resistance offered by the wire carrying 1 ampere of current when 1 volt is applied across its end. ठीक है, तो यहाँ पे ये आंसर में क्या बता रहे हैं कि जो ओम है, ओम ही पूछा इन्होंने कि ओम को डिफाइन करना है, तो ओम एक आपका क्या है, ये रेजिस्टेंस का यूनिट है। ठीक है, यूनिट समझते हैं ना, जब जिसमें मेजरमेंट करते हैं, तो ये रेजिस्टेंस का यूनिट है। और 1 ओम जो होता है ये किसके बराबर होता है या क्या चीज बताता है, ये बताता है कि जो वायर है 1 एम्पियर करंट को कैरी करता है और इसके ऊपर इसके जो एंड्स होते हैं उस पर 1 वोल्ट का आ, आपका वो लगता है। ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस जो होता है, तो ये चीज आपको बताता है। यहाँ पे ओम को इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। Okay, let's see next question.
ये देखिए यहाँ पर ये अर्दन पॉट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है। So question is some time back kulhadas that is disposable cups made up of clay were suggested as alternative. Why kulhadas are not being used in trains now? ठीक है, तो बहुत पहले कुल्हड़ का बहुत ज्यादा यूज होता था और आपको पता है ये कुल्हड़ बनते हैं हमारे किससे, मिट्टी यानी सॉइल से। और जब इसको बनाना होता है तो क्ले सॉइल लेते हैं और जो ये सॉइल होती है ये अपर मोस्ट लेयर होती है, इसमें ह्यूमस बहुत ज्यादा होता है। ठीक है, तो पहले जब यूज करते थे बहुत ज्यादा यूज होता था तो इसमें टॉप सॉइल का इरोजन होता था एक तरह से, क्योंकि हमने टॉप सॉइल यहाँ पे यूज कर ली होती थी, तो इसकी वजह से ये ज़्यादा से ज़्यादा टॉप मोस्ट से होने की वजह से, यूज होने की वजह से फर्टिलिटी कहीं ना कहीं इससे डिक्रीज हो रही थी। ठीक है, सो लेट्स सी आंसर क्या है। मैन्युफैक्चरिंग कुल्हड़ाज on large scale would result in the depletion of fertile topsoil, making the land uh, inadequate for the cultivation of crops. ठीक है, तो वो मैंने आपको क्या बताया कि अपर मोस्ट लेयर जो होती है सॉइल की वो इसमें यूज होती है, और आपको पता है कि अपर मोस्ट सॉइल की जो लेयर होती है वो फर्टाइल सॉइल होती है क्योंकि उसमें ह्यूमस कंटेंट ज्यादा होता है, वहां पर आपके माइक्रो ऑर्गेनिजम्स रहते हैं जो कि रिमेन्स ऑफ प्लांट से डिकम्पोजिशन करके ह्यूमस को बनाते हैं और ह्यूमस आपका ऊपर ऊपर रहता है जो फर्टिलिटी बढ़ाता है। तो जब आप ऊपर की लेयर ले लोगे तो कहीं ना कहीं ये क्या है, डेप्लेशन ऑफ सॉइल है, फर्टिलिटी फर्टिलिटी को डिक्रीज करता है, आपकी क्रॉप्स एक प्रॉपर वे में हेल्दी क्रॉप्स नहीं होती है, जिसकी वजह से जब ये चीज समझ में आई कि हमको इस तरह से नुकसान नुकसान हो रहा है आपके क्रॉप्स को, तो इसको जो है बंद कर दिया गया। ठीक है, इसीलिए ट्रेन्स वगैरह में यूज नहीं होते हैं। अब इनका कुल्हड़ा कुल्हड़ की जो है प्लेस पे हम यूज करते हैं पेपर कप, जो कि इजीली डिकम्पोज हो जाते हैं। ठीक है, जैसे पानी वानी पे पड़ा बारिश के टाइम अगर बाहर पड़े हैं तो वो क्या है, डिकम्पोज हो जाते हैं इजीली। तो यहाँ पर ये चीज से हमें क्या है, फायदा मिलता है, इसलिए इसको बंद कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा केमिस्ट्री से रिलेटेड है और कुछ पीरियोडिक टेबल जैसा भी आपको इसमें शो हो रहा है। So question is why properties of elements belong to same period are different, यानी कि जो प्रॉपर्टीज हैं एलिमेंट की, ठीक है, सेम पीरियड में है लेकिन उनकी प्रॉपर्टीज डिफरेंट है। तो हमने पीछे डिस्कस किया था, पीछे का मतलब है जो लास्ट वीडियो थी उसमें हमने पीरियोडिक टेबल को डिस्कस किया है, जिसमें ये बताया गया है कि जो सेम ग्रुप होता है उसकी वैलेंसी सेम होती है। ठीक है, और वैलेंसी सेम होती है तो कहीं ना कहीं उनकी प्रॉपर्टीज भी सेम होती है। तो ये बात होती है ग्रुप की, लेकिन पीरियड में आप देखेंगे कि वैलेंसी हर एक एलिमेंट की डिफरेंट होगी। ठीक है, जैसे यहाँ पे अगर हम फर्स्ट ग्रुप को ले रहे हैं तो फर्स्ट ग्रुप, फर्स्ट पीरियड को अगर ले रहे हैं तो इसमें हाइड्रोजन है यहाँ पर और यहाँ पर हमारा क्या है, हीलियम, ठीक है। तो इन दोनों की वैलेंसी क्या है, डिफरेंट है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आंसर में देख लेते हैं, it is because they differ in number of valence electrons which determine the properties of elements. वही है जो मैंने आपको भी बताया, ठीक है। क्यों? क्योंकि पीरियड में जब हम लेफ्ट टू राइट बढ़ते हैं, ये लिथियम है, ठीक है, यहाँ से जब हम इधर बढ़े तो हमारे क्या है, ग्रुप्स चेंज हो रहे हैं। ग्रुप हमारे ऊपर से नीचे की तरफ सेम ग्रुप होता है, जैसे ये वाला फर्स्ट ग्रुप है, फर्स्ट ग्रुप में हमारे हाइड्रोजन, लिथियम, सोडियम, तो इनकी वैलेंसी सेम होगी और इनकी प्रॉपर्टीज सेम होगी, यानी कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन के अकॉर्डिंग इनकी प्रॉपर्टीज में सिमिलरिटी है। बट जैसे जैसे हम लेफ्ट टू राइट बढ़ते हैं तो होता क्या है कि हमारे ग्रुप्स चेंज होते जाते हैं, ग्रुप्स चेंज होते जाते हैं तो क्या चेंज होता है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी चेंज होते हैं, जिस वजह से इनकी प्रॉपर्टीज डिफर होती हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे आपका बोरॉन हो गया, कार्बन हो गया, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, ठीक है। तो ये क्या है, ग्रुप चेंज हो रहे हैं, जिसकी वजह से वैलेंस इलेक्ट्रॉन चेंज हो रहे हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन चेंज हो रहे हैं, तो उनकी प्रॉपर्टीज भी डिफर करती हैं। आई होप आपको ये चीज क्लियर हुई होगी, और ना हुई हो तो लास्ट वीडियोस जो हमने डाली हैं पीरियोडिक टेबल पे उनको देखिए, वहां से ये चीज और भी ज्यादा क्लियर होगी। Next question is, suggest one way of discriminating a wire carrying current from a carrying no current. ठीक है, यानी कि आप डिफ्रेंशिएट कैसे करोगे कि दो वायर में से किस वायर में करंट है और किस वायर में करंट नहीं है। तो सिंपल सा इसका एक मेथड है, क्या यूज करेंगे हम, मैग्नेटिक कंपास यूज करेंगे। आई होप आपने ये सेवेंथ में ये प्रैक्टिकल किया भी होगा, एक्सपेरिमेंट ये किया होगा और आपके बुक्स में ये एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है, जिससे यानी कि आप इस चीज के बारे में बहुत पहले से जानते हैं, ठीक है। तो क्या है, deflection, sorry, deflection in the compass needle discriminates a wire carrying current from a wire carrying no current. ठीक है, जब आप कंपास को, जो मैग्नेटिक कंपास होती है उसको लेकर जाओगे तो जिसकी नीडल होती है वो डिफ्लेक्ट करती है, ठीक है, जिस तरफ से करंट, क्योंकि एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है जिसकी वजह से इसकी जो नीडल है ये शो करती है डिफ्लेक्शन। जिस तरफ से करंट आ रहा होगा, जिस तरफ को स्ट्रांग होगा उस तरफ को ज्यादा जाएगा, जिस तरफ से मैग्नेटिक फील्ड होगा तो उस तरफ को कंपास आपका जो नीडल होगी वो मूव करेगी। तो ये आपको इससे पता चल जाएगा कि जो दो वायर हैं उनमें किस में करंट है और किस में नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका केमिस्ट्री से रिलेटेड है। Write the formula used to determine the maximum number of electrons which a shell in a in an atom can accommodate. ठीक है, तो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है देख लेते हैं इसके बारे में कि फॉर्मूला जो हमारा यूज किया जाता है उसमें मैक्सिमम नंबर जो इलेक्ट्रॉन्स के होते हैं एक सेल में, उनको कैसे हमको यहाँ पे आ, हम इनमें कैसे इसमें फिल करते हैं एक तरह से, ठीक है, जो हमारी शेल्स होती है उसमें किस तरह से फिल करते हैं। तो यहाँ पर हम two n square electron, two n square जो फॉर्मूला होता है इसको हम फॉलो करते हैं, इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर फिल करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये थे हमारे very short answer type questions. Now we will discuss about the short answer type questions, जिसमें कि आपके ये क्वेश्चन टू से थ्री मार्क्स के हो सकते हैं। पहले जो हम डिस्कस कर रहे थे अभी तक वेरी शॉर्ट, वो हमारा वन मार्क्स का था। कई बार कुछ ऐसा भी होता है कि यही वन मार्क्स के क्वेश्चन इसमें शॉर्ट आंसर टाइप में भी पूछ लेते हैं कि जैसे दो क्वेश्चन को एक साथ इंक्लूड कर दिया और दो मार्क्स में पूछ लिया, तो आपको आंसर उसी टाइप से देना है, पॉइंट्स में देंगे तो बेटर है, आपका आंसर और भी ज्यादा इफेक्टिव हो जाता है, आपको उसके मार्क्स पूरे मिलते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन वन का ए पार्ट है, ठीक, यानी क्वेश्चन वन हमारा पार्ट्स में पूछा गया है, तो पहले हम डिस्कस कर रहे हैं ए पार्ट को, and this question is from biology. So let's see, from the following group of the organism create a food chain. क्या बना रहे हैं यहाँ पर? Food chain, which is the most advantageous for human beings in terms of energy. किसके उसमें पूछना है? एनर्जी के बारे में पूछ रहे हैं। ठीक है, तो देखना है कि जो हमारे लिए ह्यूमन बींग्स के लिए सबसे ज्यादा बेनिफिशियल होगी फूड चेन, वो कौन सी इसमें हो सकती है। यहाँ पर कुछ लिविंग ऑर्गेनिजम्स के नेम दिए गए हैं, hawk, rat, cereal plants and goat, snake, human beings. तो हमें ह्यूमन बींग्स के लिए देखना है कि कौन सी हमारी फूड चेन सबसे बेनिफिशियल होगी। तो इसमें एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि एनर्जी के बारे में जब पूछते हैं तो एनर्जी का लॉ होता है ten percent law, ten percent energy law. तो उसमें होता क्या है कि जो भी जैसे प्रोड्यूसर्स हैं, ये क्या कर रहे हैं, ये एनवायरमेंट से कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर की हेल्प से फूड बना रहे हैं। ठीक है, तो उस फूड में जो एनर्जी स्टोर है उस एनर्जी का अगर हम उसको खाते हैं या कोई भी एनिमल खाता है, जैसे कि आपका ग्रास को ग्रास हॉपर ने खाया, तो ग्रास हॉपर को ग्रास से की जो टोटल एनर्जी है उससे केवल टेन परसेंट ही मिलेगा। ठीक है, अब ग्रास को खाता है आपका फ्रॉग, ठीक है, तो एक एक ग्रास हॉपर में जो जितनी भी उसकी एनर्जी है उसकी एनर्जी का टेन परसेंट केवल फ्रॉग को मिलेगा। तो यहाँ पे होता क्या है कि अब केवल टेन परसेंट मिलेगी एनर्जी, तो उससे फ्रॉग का तो कुछ भी भला होने वाला नहीं है। तो वो क्या करता है, वो एक केवल ग्रासहॉपर नहीं खाता, वो कई सारे ग्रासहॉपर खाता है, जिससे उसको एनर्जी हर एक ग्रासहॉपर से टेन परसेंट टेन परसेंट मिलती है, तो जाके उसकी बॉडी को कुछ एनर्जी मिलती है। ठीक है, तो इस तरह से वो क्या करता है, कंजप्शन उसका बढ़ जाता है, वो उसकी अमाउंट ज्यादा यूज करता है, ठीक है, एनर्जी को लेवल बैलेंस करने के लिए। तो आपको ये चीज यहाँ पे याद रखनी कि टेन परसेंट एनर्जी ही केवल ट्रांसफर होती है नेक्स्ट एनर्जी लेवल पे या नेक्स्ट कंज्यूमर को। ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर करना क्या है जो मोस्ट बेनिफिशियल हो, जिससे ज्यादा से ज्यादा एनर्जी मिले। जैसे जैसे आप प्राइमरी से सेकेंडरी में जाएँगे, सेकेंडरी में और कम हो गई, सेकेंडरी से टर्शियरी में जाएँगे, तो एनर्जी का लेवल घटता जा रहा है, है ना। तो एनर्जी जो सबसे लास्ट का होता है उनको एनर्जी सबसे कम मिलती है। तो यहाँ पर हमें करना क्या है, सबसे ज्यादा एनर्जी या ज्यादा से ज्यादा एनर्जी गेन करने के लिए कौन सी हमारी फूड चेन हो सकती है वो देखनी है। ठीक है, तो फूड चेन हमारी होगी cereal plants and human beings. अगर human beings directly cereal plants को ले रहे हैं तो सीरियल प्लांट्स का जितनी टोटल एनर्जी है उसका टेन परसेंट जब मिलेगा तो ह्यूमन बींग्स को कहीं ना कहीं ज्यादा मिलेगा। दूसरी बात, आपने एक चीज और देखी होगी कि सीरियल जो होते हैं वो बहुत ही छोटे होते हैं, तो हम एक सीरियल तो लेंगे नहीं कि हमें उसका टेन परसेंट मिला, कोई एक ग्रेन का दाना तो हम खाएँगे नहीं, हम उसको ज्यादा अमाउंट में खाते हैं, इसलिए हमें ज्यादा एनर्जी उससे गेन होती है। तो ये चीज आपको याद रखनी है टेन परसेंट एनर्जी लॉ को। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा वन बी। तो वन बी देख लेते हैं, state the possible disadvantage if the cereal plant is growing in soil rich in pesticides. अच्छा, पीछे जो हमने डिस्कस किया वो भी सीरियल प्लांट का था और ह्यूमन बींग्स के ऊपर था, यानी कि अगर हम उसको ले रहे हैं तो हमें एनर्जी तो मिल रही है, साथ के साथ अगर वो प्लांट आपका ऐसी सॉइल में ग्रो करता है जिसमें पेस्टिसाइड्स यूज किए गए हैं तो उसका क्या इफेक्ट होगा, यानी उसकी इफेक्ट में एडवांटेज है या डिसएडवांटेज। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पेस्टिसाइड्स ह्यूमन बींग्स के लिए तो अच्छे नहीं होते हैं, जब वो पेट्स के लिए अच्छे नहीं होते तो ह्यूमन बींग्स के लिए भी अच्छे नहीं है, कहीं ना कहीं ये क्या है, हार्मफुल होते हैं, तो इसका डिसएडवांटेज ही होगा। तो नेक्स्ट हमारे इस क्वेश्चन में हमको ये पूछना, बताना है कि सीरियल प्लांट अगर पेस्टिसाइड सॉइल में है तो उसका क्या डिसएडवांटेज है। तो उसका डिसएडवांटेज देख लेते हैं। यहाँ पर इसका जो था एक तरह से जो आपने पीछे क्वेश्चन में देखा कि एनर्जी लेवल घटता जा रहा है, यहाँ पे उसका उल्टा है। यहाँ पे क्या होगा, बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन, ये वर्ड आपने एट्थ क्लास में भी सुना होगा, ठीक है। तो बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन में होता है क्या है कि जो पेस्टिसाइड्स यूज किए जा रहे हैं ये क्या है, डिग्रेड नहीं होता है, इसका ये कम नहीं होता है, ये एज इट इज नेक्स्ट उस पर चला जाता है, यानी कि प्राइमरी कंज्यूमर से सेकेंडरी कंज्यूमर में जाता है होल पूरा, ठीक है। और जैसे मैंने आपको बताया कि अगर फ्रॉग है, फ्रॉग ग्रास को खा रहा है और उस ग्रास में पेस्टिसाइड यूज किया गया है, तो उस पेस्टिसाइड से क्या होता है कि जो भी उसका अमाउंट आएगा ग्रास हॉपर के अंदर वो एज इट इज स्टोर रहेगा, वो डिग्रेड नहीं होगा। उसको जब फ्रॉग खाएगा तो फ्रॉग के अंदर वो पूरा पूरा पेस्टिसाइड का अमाउंट जाएगा, ठीक है। बट जैसे मैंने पीछे डिस्कस किया कि फ्रॉग एक ही ग्रास हॉपर तो खाएगा नहीं, ठीक है, तो वो क्या करेगा, कई सारे ग्रास हॉपर खाएगा, और कई सारे ग्रास हॉपर खाएगा तो यानी कि उस प्लांट से जितने ग्रास हॉपर ने खाया उन सब के अंदर पेस्टिसाइड होगा, तो पेस्टिसाइड की जो अमाउंट होगी फ्रॉग के अंदर बढ़ जाएगी, ठीक है। यानी कि कहीं ना कहीं डेपोजिशन होता जाता है इसका, पेस्टिसाइड का डिग्रेड होता नहीं है और डिपोजिशन होता जाता है एज होल। तो ये जब अब फ्रॉग को अगर स्नेक खाता है तो फ्रॉग ने बहुत सारे ग्रास हॉपर को खाया है तो उसके अंदर अमाउंट जो पेस्टिसाइड का है वो काफी ज्यादा हो गया है, वो पूरा का पूरा अमाउंट स्नेक के अंदर जाएगा, ठीक है। तो आपने देखा कि यहाँ पर डिपोजिशन हो रहा है एक तरह से, जैसे कि पीछे में क्या था, डिप्लेशन हो रहा था, घट रही थी एनर्जी, लेकिन यहाँ पे डिपोजिशन होता है तो बढ़ रहा है, यानी मैग्निफिकेशन हो रहा है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं biological magnification. Okay, let's see in the answer. If cereal plant are grown in the soil rich in pesticides, it can pose a potential risk to human and other life forms. Okay, जितने भी वहां पे हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म होंगे उनको कहीं ना कहीं सॉइल से अदर लिविंग ऑर्गेनिज्म को भी इफेक्ट होता है। Okay, can result in unwanted side effect to the environment, पूरे एनवायरनमेंट को इफेक्ट होता है। Due to the biological magnification, a large amount of harmful chemical reach our body when we consume these cereals. ठीक है, जब हम इनको खाते हैं तो हमारे अंदर बहुत सारा अमाउंट जाता है और इकट्ठा होता जाता है, ठीक है। They cause harmful side effects to humans and other organisms. Microorganisms present in soil are also affected by misuse, overuse of these chemical compounds. ठीक है, सॉइल की बात करें, अगर हम प्लांट में पेस्टिसाइड डाल रहे हैं वो सॉइल में भी धीरे से पहुंच जाता है वाटर के साथ, ठीक है। तो सॉइल में जो हमारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स रहते हैं उनको भी इफेक्ट पड़ता है, है ना, वो वहां पर वो पूरी तरह से खत्म हो जाते हैं। तो फर्टिलिटी सॉइल की जो होती है वो भी घटती जाती है। क्यों? क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो डिकम्पोजर्स होते हैं एक तरह से, और जो रिमेन पार्ट्स होते हैं जो आपके प्लांट्स के, उनको डिकम्पोज करके उससे क्या मैन्योर बनाते हैं, जिससे आपका ह्यूमस बनता है, तो वो फर्टाइल बनाता है सॉइल को। और कहीं ना कहीं अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म वहां पे खत्म हो जाएंगे तो सॉइल भी आपकी फर्टाइल नहीं रहेगी, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं आपके एनवायरनमेंट के लिए हार्मफुल है। Okay, Next question, question number C, यानी कि वन जो क्वेश्चन है इसका थर्ड पार्ट है ये क्वेश्चन नंबर वन का। Construct a food web using the organism mentioned above. हमको यहाँ पर फूड वेब बनानी है और जो पीछे ऑर्गेनिज्म, लिविंग ऑर्गेनिज्म दिए हुए थे उनको यूज करते हुए एक फूड वेब बनानी है। बट यहाँ पे आपको ये एक चीज ध्यान रखनी है कि हम उन लिविंग ऑर्गेनिज्म के पिक्चर्स नहीं बनाएँगे, उनके सिर्फ नेम्स लिखेंगे, यानी कि नेम्स को यूज करके हम फूड वेब बना लेंगे, जिससे क्या है हमारी फूड वेब अच्छी भी बनेगी, इजी होगी, इजी टू अंडरस्टैंड होगी। Okay, so let's see, yes, this is your food web. Okay, तो यहाँ पर फूड वेब में मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा कुछ समझाने की जरूरत है, क्योंकि आपको पता है कि बहुत सारी फूड चेन जब इंटरकनेक्टेड होती है तो वो हमारी फूड वेब होती है, और हमेशा फूड चेन यू स्टार्ट होती है आपकी प्लांट्स से, प्रोड्यूसर से। तो सीरियल प्लांट से आपके स्टार्ट हो रही है, तो ये दो तीन यहाँ पर फूड चेन है, तो देख लेते हैं कैसे कि सीरियल्स को अगर गोट ने खाया डायरेक्टली तो गोट के बाद वो कौन खाएगा, गोट को ह्यूमन बींग्स खा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक चेन हो गई, या फिर डायरेक्टली सीरियल्स को यहाँ देखिए आप सीधे खा लिया ह्यूमन बींग्स ने, ठीक है, ये एक चेन हो गई। यहाँ से सीरियल प्लांट्स को रैट ने खाया, रैट को खाया स्नेक ने, और स्नेक को खाया ह्यूमन बींग्स ने। स्नेक ह्यूमन बींग्स खा सकते हैं भाई, मैंने तो देखा था, आ, चैनल क्या आता है एक आपका डिस्कवरी चैनल, उसमें देखा था, ठीक है। तो ह्यूमन बींग्स स्नेक को भी खा सकते हैं, इसी तरह स्नेक को आपका हॉक भी खाएगा यहाँ पे। तो ये हमारी कुछ फूड चेन होती है, जैसे रैट को डायरेक्टली ह्यूमन बींग्स ने, ओ माय गॉड, चलिए ठीक है, ये एक फूड वेब है, इसको आप समझ लीजिए। इस तरह से हमारी बहुत सारी जो फूड चेन इंटरकनेक्टेड होती हैं वो फूड वेब बनती है, बट कोई भी फूड चेन स्टार्ट होती है तो स्टार्ट होती है प्रोड्यूसर्स के साथ। ओके, तो इतना आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, write the essential function performed by ozone at the higher levels of the earth's atmosphere. ठीक है, how it is, uh, how is it produced, name the synthetic chemicals mainly responsible for the drop of amount of ozone in the atmosphere. यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे थ्री क्वेश्चंस को एक साथ लाया गया है, है ना। तो ये एक हमने हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया दो क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन क्या है, how can the use of these chemicals be reduced, यानी कि जो भी केमिकल यूज हो रहा है उससे क्या है कि ओजोन लेयर को कहीं ना कहीं डिस्ट्रक्शन हो रहा है, तो हमें क्या करना है, इसको रिड्यूस करना है। तो ये किस तरह से हमारे लिए हार्मफुल है और क्या इसके किस तरह से उसको कम किया जा सकता है। Okay, ozone layer absorbs most of the harmful ultraviolet radiation. यहाँ पे फंक्शन बता रहे हैं ओजोन लेयर का, क्या है कि हार्मफुल जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशन आता है सन से, उसको क्या है अर्थ तक आने से रोकता है। बीच में ये लेयर अर्थ जो सरफेस है उससे पहले ये बनी हुई है लेयर, तो ये क्या करता है, ये वहीं पर अल्ट्रावायलेट रेज को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। एंड नेक्स्ट क्या है, it is formed high up in the atmosphere by the action of ultraviolet radiation on the oxygen. Oxygen के साथ अल्ट्रावायलेट रेडिएशन का जो रिएक्शन होती है, एक तरह से एक्शन रिएक्शन होती है, उससे हमारी ओजोन लेयर बनती है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये नाम आपको बहुत याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, chlorofluorocarbon are the synthetic chemicals responsible for the drop of amount of ozone in the atmosphere. तो आपने सुना ही होगा कि ओजोन लेयर में होल हो गया था, ठीक है, तो वो क्यों होगा, क्योंकि क्लोरोफ्लोरोकार्बन का बहुत ज्यादा यूज हो रहा था। ये एक तरह का सिंथेटिक केमिकल्स है जो एज ए कूलेंट यूज होता है फ्रिज में और एसी में, ठीक है। तो बस अगर हमको इसको रिड्यूस करना है, जो थर्ड क्वेश्चन है इसको, इसके लिए आंसर क्या होगा कि अगर हमें रिड्यूस करना है तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो कूलेंट है इसकी जगह कोई और कूलेंट यूज करना होगा। तो nowadays we are using a different coolant, जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन की जगह पे यूज हो रहा है दूसरा कूलेंट, उससे क्या है कि हमारी ओजोन लेयर अब जाकर के ठीक हो गई, क्योंकि बहुत सारे कंट्रीज ने एक साथ आकर ये देखा कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन से ओजोन लेयर को नुकसान हो रहा है, तो इसका जो है इस पे बैन लगा दिया गया, इसका यूज बंद हो गया, जिससे कि धीरे धीरे फिर से और ओजोन बनते गए मॉलिक्यूल्स और वहां पर सेट होते गए, जिससे ओजोन लेयर का जो होल है वो अब बंद हो चुका है। तो ये हमारे इन्वायरमेंट के लिए एक अच्छी चीज है, ठीक है। तो हमें भी ये अपने इन्वायरमेंट के लिए, उसके अच्छे के लिए ध्यान में रखते हुए ऐसा ही करना चाहिए कि जो हमारे इन्वायरमेंट के लिए यूजफुल हो वो चीज। तो यहाँ पर बता रहे हैं कि ओजोन का फॉर्मेशन कैसे होता है। ओजोन जो होती है हमारी, इसका फॉर्मूला होता है ओ थ्री, ठीक है, ओ थ्री हमारा ये ओजोन है। तो इसका फॉर्मेशन ऐसा होता है कि जो ऑक्सीजन है उस पर अल्ट्रावायलेट रेडिएशन का जो एक्शन होता है ये इस तरह से पहले मॉलिक्यूल्स में टूट जाता है, एटम्स में टूट जाता है अलग-अलग, ठीक है। तो एक एटम के साथ फिर एक O2 का एटम जब जुड़ता है तो ये क्या बना लेता है हमारा O3, ओके।
So next question is the resistance of a wire of 0.01 centimeter radius is 10 ohm. If the resistivity of the material of the wire is 50 into 10 to the power minus 8 ohm meter, find the length of the wire. तो इसमें आपको क्या करना है, लेंथ फाइंड आउट करनी है आपको वायर की, ठीक है। तो सबसे पहले करना क्या है, जो भी गिवन है वो चीजें आप एक बार लिख लीजिए ताकि आपको पता हो कि क्या-क्या चीजें इसमें दी हुई हैं और क्या आपको फाइंड आउट करना है। ओके, तो हमारी दी हुई चीज, और एक चीज का और भी ध्यान रखना है कि आपको यूनिट्स का बहुत ध्यान रखना है। आपके फॉर्मूला के अकॉर्डिंग जो भी यूनिट आनी चाहिए उसमें आपको सारे चेंज करके ले आने हैं आपको, ताकि यूनिट आपकी ठीक से आ जाए, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे रेडियस are दी हुई है और इसको भी निकाल लिया है मीटर में, रेजिस्टिविटी को ओम मीटर में, एक आपका जो है एरिया दिया हुआ है। तो इस तरह से फॉर्मूले में आप अपनी वैल्यूज पुट करके इसके आंसर इजीली निकाल सकते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये इसका सोल्यूशन है और इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है establish a relationship to determine the equivalent resistance R of a combination of three resistors having resistance R1, R2 and R3 connected in parallel. ठीक है, तो इसके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या है कि सबसे जरूरी चीज ये है कि आपको डायग्राम जरूर बनाना है। और दूसरी बात, यहाँ पे ये जो ये चीज है, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर एरोज भी शो करने हैं कि किस तरह से यहाँ पर आपकी आ, किस तरफ को आपका करंट फ्लो हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। तो यहाँ पे बनाने हैं आपको ये चीज जो है, यहाँ पे एरो पुट कर देने हैं कि किस तरफ को करंट फ्लो हो रहा है। तो आपको पता ही होगा पॉजिटिव से निगेटिव की तरफ को फ्लो होता है, ठीक है। तो ये आपने देखा कि यहाँ पर थ्री रेजिस्टेंस दिए हुए हैं, R one, R two, R three, जो कि कनेक्टेड है पैरेलल, ठीक है। फिर आपका ये वोल्ट है जो कि कांस्टेंट रहेगा इसमें, ठीक है। तो इस तरह से आप वैल्यूज को पुट करके इनके बारे में आ, इसका निकाल सकते हैं। और इस तरह से यहाँ पे ये दिया हुआ है if total current flowing through a circuit I, circuit is I, जो करंट है वो क्या है, आई से हम इसको डिनोट करते हैं। Then current passing through R one be I one, यानी जो आर वन से जा रही वो I one होगी, are to से जो जा रही है वो आई टू होगी, और इसी तरह आर थ्री से जा रही है I three होगी। इस तरह से इनको एक हम वैल्यू इनको एक प्लस में कर देते हैं क्योंकि पैरेलल में है, फिर V upon are are जो होता है उसमें रखते जाते हैं। और फॉर्मूला एक्चुअली होता क्या है, I equal to V upon R, but हमें फाइंड आउट करना क्या है आई, तो हमने आई इधर इक्वल टू के लेफ्ट साइड में कर लिया और बाकी राइट साइड में करके इस तरह से हम इनमें पुट करते जाएंगे और हमारा जो है इसका डेरिवेशन हो जाएगा। ठीक है, ये इस तरह से इसके स्टेप्स हैं जो आप देख लीजिए ध्यान से, इस तरह से आपको सॉल्व करना है और बहुत ज्यादा नहीं है। इस तरह से इतना सॉल्व करने पर लास्ट में आपको हेंस डिराइव लिखना है, तो उसमें क्या है कि ये डेरिवेशन हो गया और इतने में आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे, यानी इतने में ही इतने जो चार स्टेप्स बताए आपने इसमें सारा कुछ आपने बता दिया है, इतना एनफ है। Okay, let's see next question. Question number five, an element X has mass number 35 and number of neutrons elect, uh, 18. Write atomic number and electronic configuration of X. Also write group number, period number and valency. तो इसमें कई चीजें पूछी गई हैं और दिया आपको क्या गया है, मास नंबर 35 मास नंबर इसका और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स दिए गए हैं। तो जो मास नंबर होता है आपको पता है कि इलेक्ट प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को जो नंबर्स होता है उनका एडिशन होता है ये। पर यहाँ पे पता क्या करना है आपको, प्रोटॉन्स का नंबर पता करना है, मास नंबर दिया हुआ है, न्यूट्रॉन्स का नंबर दिया हुआ है, तो आप क्या करोगे, माइनस करके प्रोटॉन का नंबर निकाल लोगे। ठीक है, तो ये proton plus electro proton plus neutron जो होता है ये आपका मास नंबर होता है जो कि दिया हुआ है। तो यहाँ से अच्छा कॉन्फ़िगरेशन से आप जो है पता लगा लोगे उसका group number, period number, valency, ये सारी चीजें आप कॉन्फ़िगरेशन से इजीली पता लग जाएंगी। ठीक है, तो आंसर जब लिखेंगे तो आप पहले इस तरह से चीजों को लिखते जाएंगे कि atomic number of X is equal to mass number minus number of neutrons. ठीक है, तो 35 में से 18 माइनस किया आपका 17 आ गया। 17 जब आया, आया तो इससे आप कॉन्फ़िगरेशन निकाल लोगे 287। ठीक है, क्योंकि ये जो प्रोटॉन्स का नंबर होता है वही इलेक्ट्रॉन्स का होता है, तो इस तरह से आपने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी निकाल लिया। यहाँ पे 7 क्या बता रहा है कि ये 17 जो ग्रुप नंबर है उसका मेंबर है। हम्म, उसके बाद में पीरियड नंबर क्या है, क्योंकि यहाँ पे देखिए थ्री सेल्स दिखाई गई हैं, 2 8 7, यानी थ्री सेल्स में ये भरा गया है इसके इलेक्ट्रॉन्स को, तो ये क्या पीरियड नंबर थ्री का मेंबर है। इसकी वैलेंसी जब ये सेवन है यानी कि इसकी वैलेंसी क्या है वन, कौन सी, क्योंकि ये क्या करेगा वन को गेन करेगा और इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा, तो इस तरह इसकी वैलेंसी क्या हो जाएगी वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number six, which compounds are called, number first question है इसमें एल्केन्स, यानी एल्केन्स कौन से कंपाउंड होते हैं, एल्कीन्स क्या होते हैं, एल्काइंस क्या होते हैं। और फिर उन्होंने दिया है कि C four H ten belongs to which of this, ये जो सी फोर एच टेन है ये किससे बिलोंग करता है। Draw two structural isomers of this compound, इसके हमें आइसोमर्स भी देने हैं। सो लेट्स सी, पहले आपको करना क्या है, एल्केन और एल्कीन, अगर इनकी डेफिनेशन आपको आ, मतलब क्लियर होनी चाहिए, ये सारी इनकी डेफिनेशन क्लियर होनी चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले इनकी डेफिनेशंस ये रही, देखिए क्या है कि the hydrocarbons in which carbon atoms are connected by only one single covalent bonds are called alkanes. ठीक है, सिंगल बॉन्ड होता है। और जो आपके एल्कीन्स होते हैं उसमें डबल बॉन्ड होता है। ठीक है, जो एल्काइंस होते हैं इसमें क्या होता है, ट्रिपल बॉन्ड होता है। ठीक, तो ये चीज दे रखी है। अच्छा, एक फॉर्मूला होता है, जब हम इसमें फॉर्मूला जो हमारा होता है C N H two N plus two, इसमें जब हम अपने इसके वैल्यूज को पुट करते हैं, यानी कि जो हमारा एन है वो क्या है, फोर है, सी के साथ जो फोर, तो इसको जब हम पुट करते हैं तो हमें पता लग जाता है कि सी फोर एच टेन जो है एल्केन्स को बिलोंग करता है, क्योंकि ये इस फॉर्मूले को सेटिस्फाई करता है। भाई सी की जगह हमने सॉरी वन एन की जगह पे जब आप फोर रखोगे तो क्या हो जाएगा, सी फोर हो जाएगा। एच टू एन है तो एच के साथ टू एन जब रखेंगे तो फोर टू जा एट हो जाएगा, प्लस टू टेन, तो एच टेन हो गया हमारा। तो ये इसको क्या करता है, एल्केन्स के फॉर्मूले को सेटिस्फाई कर रहा है, यानी कि ये एल्केन में आता है। ठीक है, स्ट्रक्चरल आइसोमर्स इसके जो है सी फोर एच टेन के क्या होंगे वो देख लेते हैं। ये होंगे इस तरह से, तो आपको एक ये स्ट्रेट लाइन में जो लिखे जाते हैं इस तरह से भी लिख सकते हो और दूसरा ब्रांच में भी लिख सकते हो। तो ये दो इसके आइसोमर्स हैं सी फोर एच टेन के। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन आपके आ रहे हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस जो फोर से फाइव मार्क्स तक के होते हैं। So let's see first question. हाँ, आपका लॉन्ग में फर्स्ट क्वेश्चन है व्हाट आर डोमिनेंट ट्रेट्स, ये बायोलॉजी का क्वेश्चन है। ठीक है, बी नंबर में क्वेश्चन है it is possible that a trait is an inherited but may not be expressed in the next generation. Give a suitable example to justify this statement. ठीक है, यहाँ पे क्या है कि इन्होंने जो क्वेश्चन पूछा है फर्स्ट में तो डोमिनेंट ट्रेट्स बताने हैं आपको ए में, बी में क्या है कि अगर कह रहे हैं कि जो ट्रेट है वो इनहेरिटेड है लेकिन फिर भी एक्सप्रेस नहीं है जो नेक्स्ट जनरेशन है, तो इसके लिए हमें एग्जाम्पल भी देना है। तो आपने देखा ही होगा ये चीज इसमें किया हुआ है। सबसे पहले चलिए सॉल्व कर लेते हैं डोमिनेंट ट्रेट्स को कि डोमिनेंट ट्रेट्स क्या है। तो डोमिनेंट ट्रेट्स हमारे वो होते हैं जो फर्स्ट जनरेशन जब आती है तो जो हमें दिखाई देता है, यानी कि जो ज्यादा इफेक्टिव होता है। जैसे टॉल और ड्वार्फ को लेते हैं तो जो टॉल वाला होता है वो एक डोमिनेंट ट्रेट आता है। क्यों? क्योंकि वो ड्वार्फ वाले को कहीं ना कहीं इम्पैक्ट करता है और उसको उभर कर नहीं आने देता है। तो ये हमें ना हमारा जो लॉन्ग वाला होता है वो टॉल वाला प्रॉपर्टी जो होती है वो डोमिनेंट होती है किसके ऊपर, डॉर्फ के ऊपर, ठीक है। तो ये हमारा डोमिनेंट हो जाता है और दूसरा वाला हमारा डॉर्फ वाला क्या होता है, रेसेसिव हो जाता है। तो उसके लिए हम इस तरह से रिटर्न में आंसर दे, दे सकते हैं जो मैंने आपको यहाँ पे दिया हुआ है, इसको पढ़िए और ये एक अच्छा आंसर है और आप जब इस तरह से लिखेंगे तो आपको मार्क्स अच्छे मिलेंगे, ठीक है। The, the trait which can express its effect over contrasting trait is called dominant, ठीक है। कंट्रास्टिंग है फिर भी कैसा होता है, डोमिनेंट होता है ये। Whereas the trait which cannot express its effect over contrasting trait or which gets suppressed by the contrasting trait is called recessive trait. तो मैंने आपको बताया जो डॉर्फ वाला होता है वो क्या होता है, आपका रेसेसिव होता है, क्योंकि वो उभर कर आता नहीं, जब तक उसमें टॉल वाली प्रॉपर्टी रहती है तो टॉल वाला ही उभर कर आता है और वही डोमिनेंट हो जाता है, ठीक है। The inherited trait which is not expressed will be a recessive trait, okay. तो ये हमारे ए क्वेश्चन के लिए ये आंसर है और आप इसको अच्छे से रीड कर लीजिए, समझ लीजिए और आपका आंसर कम से कम इतना बड़ा तो होना ही चाहिए। बी के लिए ये आंसर यहाँ पे दिया हुआ है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, is it possible that a trait is inherited? तो यस, ठीक है। क्यों, हम मेंडल्स के जो एक्सपेरिमेंट है उसके थ्रू हम इसको बता सकते हैं कि ये किस तरह से पॉसिबल है। Yes, in Mendel's experiment, when pure tall pea plants were crossed with pure dwarf pea, uh, pea plants, तो पहले एक्सपेरिमेंट कब किया गया, प्योर टॉल लिया गया है, पी प्लांट लिए गए हैं, ठीक है, और प्योर डार्फ इनके बीच में क्रॉस कराया गया। तो जो एफ वन जनरेशन है उसमें क्या होता है, आपके बन के आते हैं जो भी एफ वन जनरेशन के जो मेंबर्स होते हैं वो कैसे होते हैं, ऑल टॉल, ठीक है, वो सभी टॉल होते हैं, क्योंकि जो टॉल वाली प्रॉपर्टी है वो क्या है, डोमिनेंट है, किसके ऊपर, डॉर्फ वाली प्रॉपर्टी के ऊपर, इसलिए उभर कर जो दिखता है वो टॉल ही दिखता है। आप देख सकते हैं कैपिटल टी जो है ये टॉल को डिनोट करता है, स्मॉल टी डॉर्फ को। तो जहां आप यहाँ पे देखिए कैपिटल टी है तो ये डोमिनेंट है स्मॉल टी के ऊपर यानी डॉर्फनेस के ऊपर, तो ये इसलिए टॉल ही दिखेंगे सब इसके, ठीक है। तो एफ वन के जितने भी होंगे मेंबर्स जो भी आएंगे उस जनरेशन के जितने, तो वो कैसे होंगे, सब के सब टॉल होंगे। फिर किया क्या गया कि सेल्फ क्रॉस करा दिया गया फर्स्ट जनरेशन के मेंबर्स में, यानी T, capital T small T और कैपिटल टी स्मॉल टी के बीच में कराया गया। तो आपकी जो एफ टू जनरेशन बन के आएगी उसमें क्या होगा, टॉल हमारे बन के आएंगे थ्री और वन हमारा जो होगा डॉर्फ होगा। क्यों? क्योंकि हुआ क्या इसमें कि आप जहां जहां कैपिटल टी देखेंगे वो हमारा टॉल को शो कर रहा है, क्योंकि वो क्या है, डोमिनेंट है रेसेसिव के ऊपर, ठीक है, स्मॉल टी के ऊपर। तो जहां जहां कैपिटल टी, ये तो प्योर टॉल है आपका, ठीक है, ये वाला हमारा हाइब्रिड टॉल है, ये भी हाइब्रिड टॉल है, ठीक है, बट ये हमारा प्योर डॉर्फ है, क्योंकि स्मॉल टी स्मॉल टी दोनों ही सेम टाइप के हैं, रेसेसिव रेसेसिव में मिलके आए, तो ये प्योर डॉर्फ है आपका, ठीक है। तो इस तरह से ये आप इसमें ये क्रॉस जो बनाते हैं ये भी आपको शो करना है, ये आपके आंसर को ज्यादा इफेक्टिव बनाता है और इसमें एग्जामिनर आपको जरूर मार्क्स देगा, इसमें से मार्क्स आपके कटने के कोई चांसेस ही नहीं है। और जो इस तरह से आपको लिख के देना है वो तो लिखना ही लिखना है। अगर इसमें मान लीजिए आप कुछ भूल भी जाते हो, लेकिन आपने अगर डायग्राम बना दिया है, ये फ्लो चार्ट इस तरह से बना देते हैं, क्रॉस दिखा देते हैं, तो ये ज्यादा बेटर है, आपके आंसर को ज्यादा अच्छे से एक्सप्रेस करता है और पूरे मार्क्स आप उसमें गेन कर पाते हो। Okay, okay, next question, yes, question number two, an element is placed in second group and third period of the periodic table, burns in the presence of oxygen to form a basic oxide. अब जो मेंबर है इसमें वो सेकेंड ग्रुप का है और थर्ड पीरियड का, कहाँ से है, सेकेंड ग्रुप और थर्ड पीरियड से, ठीक है। सो, अब इसके ऊपर क्वेश्चन इन्होंने क्या पूछे हैं, फोर क्वेश्चन पूछे हैं फोर मार्क्स में, ठीक है, फोर मार्क्स का ये क्वेश्चन है आपका और इसमें वन वन मार्क्स के फोर पार्ट में क्वेश्चन पूछे गए। तो first part is just asking identify the element. Element को आपको बताना है कि कौन सा एलिमेंट है भाई, तो यहाँ से आप पता लगा सकते हो ना, second group and third period, that means आपको क्या करना है, लर्न करना है। You have to learn the first twenty members of name and everything about the twenty members of periodic table. तो आपको कैल्शियम तक लर्न करना ही करना है। और जैसे ही आप इन्होंने पूछा सेकेंड ग्रुप और थर्ड पीरियड, ये इन्होंने इंफॉर्मेशन दी है, आपको तुरंत दिमाग में स्ट्राइक करना चाहिए कि हाँ ये तो मैग्नीशियम है, क्योंकि सेकेंड ग्रुप में सेकेंड ग्रुप का जो मेंबर है और फर्स्ट थर्ड पीरियड में आता है, तो ये हमारा कौन सा है, मैग्नीशियम है, ठीक है। उसके साथ प्रॉपर्टीज और भी दे दी गई कि जब इसकी ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बर्न करते हैं तो बेसिक ऑक्साइड बनाता है, इससे भी आपको एक तरह का आइडेंटिफिकेशन मिल रहा है। तो हमारा एलिमेंट कौन सा होगा, चलिए आंसर देख लेते हैं। Okay, yes, answer is magnesium, ठीक है। तो जब मैग्नीशियम बर्न करता है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में तो ये क्या बनाता है, बेसिक ऑक्साइड बनाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है राइट द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो कॉन्फ़िगरेशन आपको पता है, अगर आपको मैग्नीशियम पता लग गया है कि ये मैग्नीशियम है तो आपने लर्न किया है तो आपको पता लग गया कि इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इज 282, ठीक है। अब जब ये पता लग जाता है, ठीक है, तो इससे सारी चीजें आ जाती हैं, वैलेंसी वगैरह भी सारी चीजें पता लग जाती हैं, बट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें आंसर देना है। Then question number C is write the balanced equation When it burns in the presence of air. ठीक है, एयर में जब ये बर्न होता है तो क्या इसकी रिएक्शन होगी, इसको कैसे शो करेंगे आप? तो आपने ये जो रिएक्शन है two M G plus O two is equal to M G O, two M G O. Okay, मतलब क्या है कि ये वाली रिएक्शन बहुत इजी है और आप, मुझे लगता है शायद सेवेंथ क्लास से आप ये चीज पढ़ते आ रहे होंगे, इसके बारे में बताया गया है। ठीक है, तो ये आपको रिएक्शन पहले से भी लर्न होगी, बट यहाँ पे एक चीज का कंपल्शन है कि आपकी रिएक्शन बैलेंस होनी चाहिए। अब आप टेंथ क्लास में हो तो आप सिर्फ एलिमेंट्स के नेम लिखकर रिएक्शन नहीं दिखा सकते हैं, आपकी प्रॉपर बैलेंस्ड रिएक्शन होनी ही चाहिए। Okay, so two M G plus O two is equal to two M G O. और ये चीज रिएक्शन देने के लिए बहुत अच्छा है कि आप भाई किन किन के बीच में रिएक्शन हो रही है और आपका क्या बन रहा है प्रोडक्ट, वो चीज आपको पता होनी चाहिए। तो आपको पता है कि एम जी जब ऑक्सीजन में बर्न होता है तो एम जी ओ बनाता है, और उसके बाद बैलेंस करना तो कोई कठिन काम नहीं, आपने बैलेंसिंग भी क्लास सेवेंथ में ही सीखी होगी। तो ये चीजें बहुत ही ईजी हैं। ठीक है, थोड़ा सा आप लर्न करेंगे और उससे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके सॉल्व हो जाते हैं। Write a balanced equation when this oxide is dissolve in water. ठीक है, एमजीओ जो बन के आया है जब इसको वाटर में डिसॉल्व करेंगे तो क्या बनेगा। ठीक है, ये भी आपको पता ही है, जब आप इसको रिएक्शन लिखोगे उससे चीज और क्लियर हो जाएगी। अब देनी है आपको बैलेंस रिएक्शन, तो बैलेंस रिएक्शन देखिए इस तरह से होगी, MgO plus H two O is equal to MgOH का होल ट्वाइस। ठीक है, तो ये आपका बन के आ गया ऑक्साइड। तो ये यहाँ पे चार जो क्वेश्चन पूछे गए हैं पार्ट्स में एबीसीडी करके, ये आपको चार मार्क्स, ये चार लाइनें आप लिखेंगे और चार मार्क्स आपके पक्के हो जाते हैं। Science में देखिए कोई वर्ड का वर्ड लिमिट नहीं होती है। इसमें क्या होता है कि आपको ये नहीं है कि आपको इतने वर्ड लिमिट होते हैं कि इतने में आंसर देना ही देना है, ऐसा कुछ नहीं है। ये कंसेप्चुअल होता है, कंसेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। आपने कंसेप्ट को आपने दो लाइन में लिख दिया तो आपको जितने मार्क्स का होगा वो मिलेगा। आपका कंसेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है। Okay, let's see next question, question number three. और ये क्वेश्चन जैसा आप डायग्राम देखकर ही पता लगा सकते हो, ये फिजिक्स का क्वेश्चन है। ठीक है, two coils of insulated copper wire are wound over a non conducting cylinder as shown. Coil one has larger number of turns. ठीक है, आप कॉइल वन जो है, ये वाली कॉइल जो है, ये वाली कॉइन, इसमें नंबर्स ज्यादा है टर्न्स के, तो आप देख ही रहे हैं यहाँ पे ज्यादा दिख रहे हैं आपको, यहाँ पे कम दिख रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे गैल्वेनोमीटर लगा दिया गया है, और ये आपकी क्या है, यहाँ पे बैटरी और ये चीज लगाया गया है, जिससे आपका पता लग जाएगा किस तरह से इसमें वर्किंग हो रही है। ओके, सो क्वेश्चन देख लेते हैं पहले वन बाय वन क्या है। Write your observation when key K is closed. अब हमें ऑब्जर्वेशन इनके अकॉर्डिंग देखना है कि की अगर के जो की है जो क्लोज्ड है तो क्या होगा, की आपकी ओपन है तो क्या होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है when the current is passed continuously through coil one, give reason for your observations.
Okay, अब करंट अगर पास होता है कॉइल वन में से तो किस तरह का आपको चेंजेस देखने को मिलते हैं। थर्ड क्वेश्चन है name and state the phenomenon responsible for above observation. तो ऐसा है कि अगर हम सारे क्वेश्चन पढ़ते हैं उससे बेटर है कि हम धीरे धीरे आंसर्स इसके करते जाते हैं। ओके, सो आंसर फर्स्ट हमारा क्या होगा? आंसर फर्स्ट कह रहा है when key is close the galvanometer needle deflects momentarily in one direction as when key is closed magnetic field lines around coil 2 increases momentarily causing induced current to flow through, hence deflection occurs. देखिए करंट फ्लो होगा तो डेफ्लेक्शन तो आपका दिखेगा ही, गैल्वेनोमीटर की जो नीडल है उसमें डेफ्लेक्शन जरूर दिखाई देगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के लिए आपको इस तरह से आंसर देना है। Okay, let's see next question क्या था हमारा, पीछे चल के देख लेते हैं क्वेश्चन हमारा क्या था। तो क्वेश्चन हमारा सेकंड नंबर है कि के इज ओपेंड। ठीक है, यहाँ पे क्लोज्ड के लिए ये आंसर था। अब अगर की हमारी ओपन है तो क्या आंसर होना चाहिए, उसके लिए आंसर हमारा होना चाहिए when key is opened the galvanometer needle deflects again momentarily but in different direction. ठीक है, मूव तो करेगी, नीडल में आपको डिफ्लेक्शन दिखाई देगा बट डिफरेंट डायरेक्शन में होगी, causing induced current to flow through it in opposite direction. ठीक है, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में मूव आपका करंट फ्लो करेगा, जिसकी वजह से इसका डिफ्लेक्शन भी आपको अलग डायरेक्शन में, डिफरेंट डायरेक्शन में देखने को मिलेगा। Okay, let's see next question. Question B क्या कह रहा है, when the current is passed continuously through coil 1, continuously pass हो रहा है, ठीक है, कॉइल 1 से, give reason for your observations. तो अब हमें देखना है कि जब कॉइल 1 से पास होता है तो क्या इफेक्ट दिखता है। Okay, okay, so answer is uh, for this question, when current is passed continuously through coil 1, no deflection is observed in the galvanometer as no change occurs in magnetic field lines passing through the coil 2. ठीक है, यहाँ पर क्या है, गैल्वेनोमीटर की जो नीडल है उसमें आपको डिफ्लेक्शन शो नहीं होगा, कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगा, क्योंकि क्या है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस में चेंजेस नहीं हो रहे हैं। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा इस क्वेश्चन का आंसर ये बनेगा। यस, क्वेश्चन नंबर सी क्या करा है, name and state the phenomena responsible for above observation. ठीक है, अब इसमें हमें बताना क्या है कि स्टेट बताना है और नेम बताना है। ठीक है, यस, तो आंसर हमारा होगा the phenomena observed in above cases is electromagnetic induction. जो फिनोमिना यहाँ पर है जिसकी वजह से हम इस तरह का ऑब्जर्वेशन कर पा रहे हैं, तो वो फिनोमिना का नाम क्या है? Electromagnetic induction. Okay, next question, write the name of the rule that is used to determine the direction of current produced in the phenomena. ठीक है, यहाँ पे हमें क्या बताना है? रूल बताना है। जो रूल इसमें कौन सा अप्लाई हो रहा है वो चीज हमें बतानी है। ओके, तो डी नंबर का आंसर देख लेते हैं क्या होगा। यस, आ, अच्छा, डी नंबर का आंसर देने से पहले यहाँ पर एक चीज और इंक्लूड की है मैंने कि आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के बारे में बताना है। जैसे फिनोमिना ऑब्जर्व हो रहा है तो इसके बारे में आप यहाँ पे चाहिए तो दो चार लाइनें लिख सकते हैं। अगर आप, अगर आपके पास टाइम है तो आप लिखिए, अदरवाइज आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। बट अगर आप देते हैं तो इसका इम्पैक्ट अच्छा पड़ता है और आपको मार्क्स भी अच्छे मिलते हैं। मतलब कोई चांस ही नहीं रह जाता एग्जामिनर के पास कि आपके मार्क्स कट करे, है ना। तो अगर आपके पास टाइम है तो आप जरूर इसको शो करें। यस, क्वेश्चन नंबर जो डी था उसके लिए क्या है? फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल। तो फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल आपने पढ़ा ही होगा, वो यहाँ अप्लाई हो रहा है। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर ये बन जाता है। देख लेते हैं कि अभी कोई क्वेश्चन इसमें बचा हुआ है क्या। ठीक है, हमने डी ऑप्शन तक कर लिया है, देख लेते हैं अभी कोई। यस, एक क्वेश्चन और बचा हुआ है। Name the two coils used in this experiment. ठीक है, जो यहाँ पे दो कॉइल यूज की गई हैं इनका हमें नेम बताना है। Okay, so let's see answer. और ये हमारा क्वेश्चन नंबर कौन सा है? ई। तो जाहिर सी बात है हम इसको डी के बाद देखेंगे। यस, तो कॉइल वन हमारी है प्राइमरी कॉइल और कॉइल टू जो है वो सेकेंडरी कॉइल। तो यहाँ पे आपको आंसर मिल गया कि जो कॉइल है उनका नेम क्या है। ओके, तो ये हमारा क्वेश्चन था और आई थिंक ये पाँच क्वेश्चन थे, इसमें पाँच नंबर में पक्के बिल्कुल आपको नंबर मिलेंगे इसमें मार्क्स अगर आप इतना भी इसमें लिख देते हैं तो। Okay, so let's see next question, question number four. ये भी आपका दो पार्ट्स में क्वेश्चन डिवाइड है और ये क्वेश्चन इकोसिस्टम पे है, that means it is from bio. तो देख लेते हैं, define an ecosystem, draw a block diagram to show the flow of energy in an ecosystem. Okay, यहाँ पे क्या दिखाना है आपको? फ्लो ऑफ एनर्जी दिखाना है। सेकंड क्वेश्चन कह रहा है how can we help in reducing the problem of waste disposal, suggest any two methods. अब भाई प्रॉब्लम तो ये जो वेस्ट वाली है प्रॉब्लम बहुत है, क्योंकि पॉलीथीन एक एक ऐसा प्रॉब्लम हो गया है जो वेस्ट में इतना ज्यादा प्रोड्यूस हो रहा है, लेकिन इसका एक प्रॉपर डिस्पोजल नहीं हो पा रहा है। इसको किस तरह से कम किया जाए ऐसा कुछ भी इसके लिए अभी तक नहीं है। तो आपसे इसीलिए पूछा गया कि सजेस्ट करें क्या मेथड्स हो सकते हैं इसके डिस्पोजल के लिए। Okay, so let's see answer first. Answer first क्या कह रहा है कि ecosystem refers to the interaction of all the biotic and abiotic components present in a particular area. Energy uh, flows across the trophic levels following the 10% law. Only 10% of the energy available to a trophic level is passed on the on to the next trophic level. तो आपने ये 10% वाला जो लॉ है वो आपने पढ़ा होगा। इसका जो आपको पता है मतलब क्या होता है कि अगर फर्स्ट जो प्रोड्यूसर से एनर्जी जाती है प्राइमरी लेवल में, प्राइमरी लेवल के जो कंज्यूमर्स हैं उनमें, तो क्या होता है कि टोटल एनर्जी का केवल टेन परसेंट ही जाता है प्राइमरी लेवल में। लेकिन प्राइमरी लेवल के जो है कंज्यूमर्स, उनके अंदर जितनी टोटल एनर्जी है जो इससे मिली है, यानी टेन परसेंट जो मिला है, इस टेन परसेंट का भी टेन परसेंट नेक्स्ट लेवल को जाता है। इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, टेन परसेंट लॉ। ठीक है, तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है। सेकंड क्वेश्चन का आंसर क्या कह रहा है? सेकंड क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आंसर हमारा है the three methods by which we can reduce the problem of waste disposal are. तो इन्होंने क्या पूछा है कि सजेस्ट एनी टू, बट यहाँ पे मैंने तीन सजेशन यहाँ पे इंक्लूड किए हैं, इनमें से कोई भी दो आप दे सकते हो। अगर क्वेश्चन में दो पूछे गए हैं तो दो ही दीजिए, ठीक है, but they should be correct. First आपका जो मेथड है क्या है, अडॉप्टिंग द फाइव आर अप्रोच. और ये फाइव आर है क्या, है ना? Five R that is first reduce, then reuse, recycle, refuse and repurpose. यहाँ पे फाइव आर आप ये बहुत टाइम से पढ़ते चले आ रहे हैं, इवन सिक्स सेवेंथ में भी आपको पढ़ाए गए हैं। तो इनका मतलब क्या है, इन फाइव आर को हमको अप्लाई करना है, यानी कि हमें पहले तो करना क्या है, सबसे पहले हमें यूज करना होता है रिफ्यूज। यानी आप मार्केट में गए हो तो आपको रिफ्यूज करना है कि आपको पॉली बैग्स नहीं लेनी है, प्लास्टिक का सामान जितना कम से कम हो यूज करना है, यानी कि पॉली बैग्स सबसे ज्यादा खतरनाक होती हैं, तो आप पॉली बैग्स को रिफ्यूज कर दीजिए, ठीक है। अगर फिर भी आपने ले लिया है तो आपको उसको रीयूज करना है। आपने एक बार यूज किया, उसके बाद उसको फिर से यूज करने की कोशिश करिए, ठीक है, उसको वेस्ट में मत फेंकिए। उसके बाद आपको करना क्या है कि ठीक है रिड्यूस रिड्यूस का मतलब भी यहाँ पे रिफ्यूज के बाद रिड्यूस आता है वैसे, ठीक है तो रिफ्यूज मना कर देंगे, अगर बहुत ज़रूरी है तो ले लिया तो फिर आपको उसको रीयूज करना है, उसको रिड्यूशन रिडक्शन कैसे करना है कि आपको यूज़ नहीं करना है, यानी कि सबसे पहले आपको यही चीज़ देखनी है। रिसाइकल में क्या होता है, कुछ मटेरियल ऐसे होते हैं जो रिसाइकल में जा सकते हैं, ठीक है, तो आप उनको रिसाइकल में इकट्ठा करते जाइए और रिसाइकल में दे दीजिए, ठीक है। रिपर्पस का मतलब कई बार उनमें क्या होता है कि रिसाइकलिंग के बाद भी उनको किसी और पर्पस के लिए यूज़ कर लेते हैं, तो ये हमारा रिपर्पस हो जाता है। नेक्स्ट बी जो है, फिर इसमें करना क्या है, मैं सेकेंड मेथड है इसका, segregation of waste into biodegradable and non biodegradable waste. तो आपके वेस्ट को सबसे पहले तो करना क्या है, वैसे सेग्रीगेशन होना चाहिए। क्यों? इनका अलग करना ज़रूरी है। कुछ ऐसे होते हैं जो बायोडिग्रेडेबल, जिससे हम मैन्योर अपनी फर्टिलाइज़र एक तरह से जो नेचुरल फर्टिलाइज़र होती है उसको हम प्रोड्यूस कर सकते हैं, उसको इकट्ठा करके डंप करके किसी भी मेथड से, तो उसको एक हम एक तरह से मैन्योर में चेंज कर कर लेते हैं। That is useful for the environment. But non biodegradable जो वेस्ट होता है ये हार्मफुल होता है क्योंकि डिग्रेड नहीं होता है, it takes thousands of years to degrade. तो यहाँ पर हम इनको किसी और यूज में ले आएँगे, नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को रिसाइकलिंग में दे सकते हैं। तो इसका सेग्रीगेशन बहुत ही ज्यादा जरूरी है। नेक्स्ट थर्ड जो पॉइंट है, conversion of waste into useful components like biogas and then using compost as a fertilizer. तो ये कहीं ना कहीं सेग्रीगेशन uh, वाले से निकला है कि भाई आपने सेग्रीगेशन किया तो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को हम कैसे यूज कर सकते हैं, उनको एक जगह डंप करके उनसे जो प्रोड्यूस होती है गैस उसको as a biogas use कर सकते हैं। फिर बायोगैस लेने के बाद में जो आपका बचा हुआ मटेरियल है उसको as a compost manure use कर सकते हैं, फर्टिलाइजर के रूप में आपको उसको खेतों में यूज कर सकते हैं, अपने प्लांट्स में डाल सकते हैं। तो इसका ये भी यूज है। तो ये थ्री पॉइंट्स आप इसमें दे सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट है आपके फ्लो ऑफ एनर्जी। तो आप फ्लो ऑफ एनर्जी के लिए इस तरह से पिरामिड शो कर सकते हो। पिरामिड आप इसको फ्लो ऑफ एनर्जी को चेन में भी दे सकते हैं as a food chain, but pyramid ज्यादा इफेक्टिव है, आपको इसमें मार्क्स ज्यादा अच्छे मिलते हैं। तो प्रोड्यूसर के पास अगर इतनी एनर्जी है टेन थाउजेंड जूल, तो प्राइमरी कंज्यूमर के पास कितनी गई, वन थाउजेंड जूल, ठीक है। इसी तरह सेकेंडरी कंज्यूमर में हंड्रेड जूल। तो आप देख रहे हैं कि टेन परसेंट ही हमारी एक एनर्जी लेवल से दूसरे एनर्जी लेवल में, या प्रोड्यूसर से प्राइमरी कंज्यूमर, प्राइमरी से सेकेंडरी कंज्यूमर, इस तरह से टर्शियरी कंज्यूमर में इतनी जाती है। टर्शियरी कंज्यूमर में देखिए कितनी कम गई है, टेन जूल गई है केवल, ठीक है। तो इसको बोलते हैं टेन टेन परसेंट लॉ, ठीक है। ये है हमारा इसका आंसर, ओके।
So next question is question number five और डिफाइन इसमें हमारा जो क्वेश्चन है वो थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है। तो जो इसका फ़र्स्ट पार्ट है define electric power express it in terms of potential difference V and resistance R ठीक है, ये क्वेश्चन हमारा फिजिक्स का है। क्वेश्चन बी क्या कह रहा है? An electric fuse is related at two ampere what is meant by this statement let's see answer one by one explain करते जाते हैं क्वेश्चन के साथ में ओके सो इलेक्ट्रिक पावर पहले में पूछा गया है और किसके रेफरेंस में पूछा गया है? तो पोटेंशियल डिफरेंस और रेजिस्टेंस तो इलेक्ट्रिक पावर है क्या? It is the rate of doing work by an energy source और the rate at which the electrical energy is dissipated और कंज्यूम्ड ठीक है? जितनी कंज्यूम हो रही है उसके अकॉर्डिंग पर यूनिट टाइम टाइम से भी इसको रिलेट करके इसका जो कंजप्शन है उसको कैलकुलेट किया जाता है okay in the electric circuit is called electric power तो आप इलेक्ट्रिक पावर के लिए इस तरह से डेफिनेशन दे सकते हैं, ठीक है? नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आंसर आपका क्या आता है देखिए। अच्छा ये क्या है? अभी आपका डेफिनेशन के साथ इस तरह से इसका क्या देना है? एक तरह से सोल्यूशन देना है कि किस तरह से ये एक दूसरे से रिलेटेड है और किस तरह से इसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है? तो जैसे इलेक्ट्रिक पावर है तो इलेक्ट्रिक पावर को आपको पी से डिनोट करना है और जिसका फॉर्मूला बन के आएगा वर्क डन अपॉन टाइम, कितना, कितने समय में आपने कितना वर्क किया गया है इसमें इलेक्ट्रिक सर्किट में, ठीक है? तो इस तरह से आप इसको लिख करके दिखा सकते हैं, जो कि बहुत ही इफ़ेक्टिव रहता है इस तरह से दिखाना, आपको मार्क्स अच्छे मिलते हैं। क्वेश्चन नंबर जो बी है an electric fuse is relate sorry rated rated at 2 ampere, what is meant by this statement? तो इसका आंसर हमारा ये है, it means the maximum current actually uh, यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम है तो यहाँ पे आप इसको रीड कर लीजिए, इसमें आपको आंसर पूरा मिल जाएगा ओके ठीक है fuse wire will melt if the current exceeds तो हाँ यहाँ पे क्या है कि जो फ्यूज वायर है इसकी ये यहाँ पे इसमें इसका फिक्स होता है कि मैक्सिमम कितना करंट इसमें फ्लो होगा तब तक ये अच्छे से वर्क करेगा। तो टू एम्पियर का है तो टू एम्पियर से अगर इसका करंट ज़्यादा होता है तो ये मेल्ट कर जाएगा। ये चीज आपको फ्यूज वायर के बारे में पहले भी आपने पढ़ा होगा, तो इसमें चीज आपको याद होगी कि फ्यूज का यूज किस लिए होता है और इसका मेल्टिंग पॉइंट इस तरह से क्यों लिया जाता है, ठीक है। तो जिससे एक्सीड करते ही ये मेल्ट कर जाएगा, ओके। तो यहाँ पे आपके कुछ दिखाए गए हैं, ये है हमारे क्या है फ्यूज कुछ एक दिखाए गए हैं, ये वाले जो इतने थ्री टाइप्स के फ्यूज दिखाए गए हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट जो सी क्वेश्चन है उसका आंसर यहाँ पे दिया हुआ है। फर्स्ट हमको क्वेश्चन पे जाना पड़ेगा कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, पूछ क्या रहा है। क्वेश्चन सी कह रहा है एन इलेक्ट्रिक आयरन, ठीक है, जो आयरन होती है, ऑफ वन के डब्ल्यू, डब्ल्यू मतलब यहाँ पे क्या है, वर्क है, ये वॉट में आता है, is operated at 220 volt. Find which of the following fuses that respectively rated at 1 ampere, 2 ampere and 5 ampere can be used in it. तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आंसर है वो हम देख लेते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सी के लिए हमारा आंसर ये है। इसमें जो गिवन है वो पहले लिख लिया है, ठीक है, उसके बाद इसको इस तरह से सॉल्व कर लिया है। आई होप आपको ये चीज समझ में आई होगी, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम है तो देख लेते हैं, ये रहा, ठीक है। यहाँ से आप इसको समझ लीजिए कि इसका जो वर्क है किस तरह से हो रहा है और किस तरह से जो क्वेश्चन का अकॉर्डिंग है रेटेड जो पूछा गया है वो आप किस तरह से इसको दोगे। तो इसका सोल्यूशन इस तरह से आपको देना है। Okay, let's see next question. Next question, question number 6 है, what is methane, draw its electron dot structure. इसमें हमें क्या बताना है, डॉट स्ट्रक्चर देना है। Name the type of bonds formed in this compound, why are such compounds poor conductors of electricity? And B number question, have low, melt, low melting point and boiling points. What happens when this compound burn? यहाँ पे burst जो लिखा है ये एक्चुअली बर्स्ट नहीं है, यहाँ पे बर्न है, burn in the oxygen. Okay, इसको ध्यान रखिएगा, ये बर्न है। Let's see answer. First question के अकॉर्डिंग आंसर क्या है? पहले तो आपको ये चीज बतानी है कि जो ऊपर क्वेश्चन की व्हाट इज मीथेन, ठीक है, फिर हम बारी बारी से क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आंसर पे आएँगे। तो methane is a hydrocarbon which is produced when carbon atom share its four valence electrons with four hydrogen atoms. ठीक है, मीथेन में आपको पता है मीथेन का फॉर्मूला जो होता है सी एच फोर होता है और जो कार्बन है उसकी वैलेंसी होती है फोर, तो ये फोर जो वैलेंसी होती है वो हाइड्रोजन एटम्स उसके साथ ऐड होते हैं वहाँ पर, ठीक है, सिंगल बॉन्ड के साथ। Methane achieves noble gas electronic configuration by sharing its four electrons, uh, with other elements, that is forms covalent compounds. ठीक है, जैसा मैंने आपको बताया इस तरह से बॉन्ड सिंगल बॉन्ड के साथ ये जुड़ जाते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए चार हाइड्रोजन के साथ ये कार्बन जुड़ा हुआ है, बट यहाँ पे डॉट स्ट्रक्चर दिखाया गया है इसलिए इसमें डॉट्स का यूज किया गया है। ओके, तो क्वेश्चन फर्स्ट जो हमारा पूछ रहा है poor conductors of electricity. Okay, इस तरह के कंपाउंड पुअर कंडक्टर्स क्यों होते हैं? क्वेश्चन नंबर ए का आंसर होगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग है पुअर कंडक्टर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, जो कंपाउंड्स हैं इस तरह के वो पुअर कंडक्टर क्यों होते हैं? तो देख लीजिए, covalent compounds are bad conductors of electricity due to the lack of free ions. ठीक है, अब फ्री आयंस ही तो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं ना, जब इसमें फ्री आयंस नहीं है तो ये बैड कंडक्टर ही होगा, क्योंकि ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करेगा, एक जगह से एक जगह से दूसरी जगह को मूव नहीं करेगा, तो इलेक्ट्रिसिटी भी हमारी फ्लो नहीं होगी। ओके, तो इसकी वजह से होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है have low melting and boiling points, what happens when this compound burn in oxygen? Let's see answer B. Answer B is compounds formed by covalent bonds and their intermolecular force of attraction is weak. Thus their melting and boiling points are quite low. ठीक है, क्योंकि जो बॉन्ड्स बने हैं इनके बीच में जो इंटरमोलिकुलर फोर्स है या फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बहुत वीक है, जिस वजह से इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी लो होता है। Okay, when methane burns in oxygen then carbon dioxide and water vapors are formed and a lot of heat is also produced. ठीक है, जब मीथेन बर्न करती है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है, वाटर वेपर्स भी कुछ फॉर्म होते हैं और बहुत सारी इसमें हीट प्रोड्यूस होती है। ठीक है, इसलिए हम इसको आ, इसका जो केमिकल इक्वेशन है वो इस तरह से दी जा सकती है। ठीक है, C H four plus two O two is equal to C O two plus two H two O plus heat plus light. ठीक है, बर्न होने पे कुछ लाइट भी प्रोड्यूस होती है। हाँ, आपको रिएक्शन देते हुए ये चीज ध्यान रखनी है कि आपकी जो इक्वेशन है बैलेंस्ड होनी चाहिए। ओके, तो ये हमारा इस आज की वीडियो में बस इतना ही था और मैं आप सभी को शुभकामनाएं देना चाहती हूँ। मेरी बेस्ट विशेज हैं आप सभी के लिए कि आप अपने एग्जाम्स में बहुत अच्छा करें। लेकिन मैं यहाँ पर आपको कुछ बताना चाहती हूँ कि जैसे कि आप जब एग्जाम देते हो तो आप बहुत ज्यादा घबरा जाते हो, वहां पर ये नहीं करना है आपको, आपको घबराना नहीं है क्योंकि आपकी तैयारी बहुत अच्छी हुई है। साथ के साथ आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी आपके एडमिट कार्ड में इंफॉर्मेशन दी हुई है उसको अच्छे से रीड करिए। आप अपना मटेरियल उसके अकॉर्डिंग ही लेके जाइए जिसकी नीड है वहां पे, उसमें जो पॉइंट्स दिए गए हैं उसको फॉलो करते हुए, ठीक है, ताकि आपको वहां जाके कोई प्रॉब्लम ना हो। अच्छा, जब आपको वहां पे नोटबुक आती है आपकी आंसर लिखने के लिए तो उसमें सारी डिटेल्स को बहुत ही अच्छे से भरिएगा, ध्यान से भरिएगा, कोई जल्दी नहीं कीजिएगा। साथ के साथ आपको क्वेश्चन रीडिंग के लिए जो टाइम मिलता है उसको अच्छे से यूज करिएगा, यानी कि आपको एक एक क्वेश्चन बहुत अच्छे से रीड करना है, आपको रीडिंग टाइम को अच्छे से यूज करना है ताकि आपको जब आप सॉल्यूशन दे रहे हो तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, वहां पे आपको कोई हड़बड़ी ना हो, ठीक है। और मेरी तरफ से आपके सभी सब्जेक्ट्स के लिए बेस्ट विशेज हैं और मुझे पूरी उम्मीद है, मुझे भरोसा है कि आप लोग बहुत अच्छा करेंगे और आप लोगों का रिजल्ट बहुत ही अच्छा होने वाला है। So best wishes from my side, from my channel. Okay, तो अपना ख्याल रखिएगा, बहुत ही कम टाइम बचा है, तैयारी अच्छे से करते हुए और बहुत ही अच्छा परफॉर्म आप लोग अपने एग्जाम में करेंगे, ऐसा मुझे पूरा भरोसा है। Okay, so thanks for watching.